Hello students, I welcome you again. Today we discuss Easy Go stage 1 chapter number 11. So let us start with question number 1. Question number one कह रहा है कि बेटा एक मैन ने कुछ डिस्टेंस 45 किलोमीटर पर आवर किया है, आते वक्त उसने वही डिस्टेंस 35 किलोमीटर पर आवर से किया, तो एवरेज स्पीड क्या होगी? So here is formula of average speed, two multiply X Y upon X plus Y. X first speed है, Y second speed, value put करेंगे thirty nine point seven three seven five kilometre per hour आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि एक मैंने कुछ डिस्टेंस अपने घर से स्कूल ऑफिस के लिए स्कूटर पे किया है, उसकी एवरेज स्पीड थर्टी आवर थी तो वो टेन मिनट लेट था। अगर वो फोर्टी स्पीड करता है तो वो पाँच मिनट जल्दी पहुँच जाता है, तो डिस्टेंस बिटवीन क्या होगा? हमने सपोज कर लिया कि डिस्टेंस हमारे पास एक्स किलोमीटर है, थर्टी मीटर किया और फोर्टी, तो दोनों का डिफरेंस आ जाएगा ten plus five fifteen minute. तो सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी बेटा thirty kilometre. Question number third है कि एक मैन की स्पीड फाइव किलोमीटर पर आवर है, वो अपने टाइम में पाँच मिनट लेट होती है, बिल्कुल उसी की तरह है। अगर वो स्पीड सिक्स किलोमीटर पर आवर करे तो वो टाइम पे पहुंच जाती है, यानी कि डिस्टेंस एक्स मान लेंगे, दोनों का डिफरेंस फाइव मिनट यानी कि फाइव बाई सिक्सटी, सिंप्लीफाई करेंगे, आपके पास डिस्टेंस आ गया two point five kilometre. Question number four कह रहा है बेटा अगर बस स्टॉपेज पे रुकती है तो उसकी स्पीड एवरेज स्पीड होती है fifty four kilometre per hour, but अगर वो स्टॉपेज को इंक्लूड नहीं करती तो उसकी स्पीड होती है forty five kilometre per hour, तो वो स्टॉपेज पर रुकने की उसकी कितने मिनट वो स्टॉपेज पर रुकी। स्टॉपेज पर रुकती तो बेटा स्पीड है forty fifty four kilometre per hour, नहीं रुकती तो स्पीड नहीं रुकती तो स्पीड है fifty four kilometre per hour, रुकती है तो स्पीड है forty five kilometre per hour, यानी कि वन आवर में नाइन किलोमीटर लेस किया है due to stoppage. So time taken आ जाएगा nine upon fifty four multiply sixty, ताकि हम इसको मिनट में कवर कर सकें। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक बॉय है स्कूल की स्पीड से थ्री किलोमीटर वापस आता है टू में, ही टेक्स फाइव आवर, तो डिस्टेंस कितना है हमने सपोज कर लिया कि डिस्टेंस एक्स किलोमीटर है, सुबह गया शाम को वापस आया, दोनों का time taken equal to five hour, simplify करेंगे एक्स की वैल्यू आ जाए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में फिर से आपको एवरेज स्पीड निकालनी है, two multiply X Y upon X plus Y. Now question number seven, एक मोटरसाइकिल है बेटा, जर्नी में टेन आवर लगता है, फर्स्ट हाफ में स्पीड ट्वेंटी वन है, सेकंड हाफ में ट्वेंटी फोर है, तो बेटा हमने डिस्टेंस सपोज कर लिया एक्स, फर्स्ट हाफ होगा तो X by two into twenty one, second half X by two into twenty four, simplify करेंगे एक्स की वैल्यू हो जाएगी two hundred twenty four kilometre. Now question number eight है बेटा, दो स्टेशन है उनके बीच का डिस्टेंस फोर हंड्रेड फिफ्टी है, एक ट्रेन स्टार्ट होती है दिल्ली से चार बजे अमृतसर के लिए, उसकी स्पीड है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। दूसरी ट्रेन स्टार्ट होती है अमृतसर से, उसकी स्पीड है थ्री स्टार्ट होती है बेटा three point two zero P M पर और उसकी स्पीड है एट्टी किलोमीटर पर आवर। तो दोनों ट्रेन कब मिलेंगी और कितने बजे मीट करेंगी? हमने डिस्टेंस सपोज कर लिया कि वो एक किलोमीटर पर मिलती हैं दिल्ली से, तो फर्स्ट ट्रेन कितना टाइम कवर किया, four fifty minus A upon eighty, second ने किया ट्रेन दिल्ली वाले ने A upon sixty equal to forty by sixty, ये फोर्टी क्योंकि इनका डिफरेंस जो फोर्टी मिनट है वो फोर पी एम था, ये थ्री ट्वेंटी तो फोर्टी मिनट का डिफरेंस हो गया। सिंप्लीफाई करेंगे, ए की वैल्यू हो जाएगी सेवन ट्वेंटी, यानी कि सेवन किलोमीटर के बाद वो मीट करेंगी। अब टाइम और निकालना है, सेवन ट्वेंटी किलोमीटर है, टाइम सिक्सटी है, तो टू आवर फिफ्टी मिनट, यानी कि फोर प्लस करेंगे तो सिक्स फिफ्टी पी एम पे दोनों मीट करेंगी। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है बेटा रिवर की स्पीड है six kilometre per hour, boat की स्पीड है twenty kilometre per hour. Upstream निकालेंगे तो हम दोनों क्या करते हैं माइनस, तो अपस्ट्रीम की स्पीड होगी fourteen kilometre per hour, time है ट्वेंटी फोर, डिस्टेंस आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में बोला है कि जो स्पीड है और स्टीमर की स्पीड का रेशो इलेवन रेशो फाइव है, दोनों का डिस्टेंस टेन किलोमीटर है, तो दोनों की आपको एवरेज का रेशो निकालना है। स्टिल वाटर सपोज कर लिया बेटा मैंने एक्स किलोमीटर, रिवर की सपोज कर ली वाई, डाउन स्ट्रीम में हो गया एक्स प्लस वाई, अप स्ट्रीम में हो गया एक्स माइनस वाई, दोनों के टाइम का ratio eleven upon five, simplify करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी रेशो एक्स अपॉन वाई आ जाएगा eight ratio three. Question number eleven है, बिल्कुल सेम इसी तरह है कि स्टिल वाटर और speed of river one seven ratio one है, फोर पॉइंट टू किलोमीटर में इतना टाइम लगाता है, तो कितने टाइम में इतना डिस्टेंस कवर करेगी। तो still water seven x, river की स्पीड हो गई एक्स, अपस्ट्रीम था तो दोनों को माइनस किया, equal to fourteen by sixty, simplify करेंगे एक्स की वैल्यू थ्री आवर आ जाएगी, यानी कि स्पीड ऑफ रिवर है, रिवर के वाटर की three kilometre per hour, down stream में स्पीड टाइम लगाना है, टाइम अपॉन दोनों स्पीड का सम, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री वन ज़ा थ्री, सिंप्लीफाई करेंगे फोर्टी सिक्स मिनट आ जाएगा। Now question number twelve, Michael की बेटा स्पीड है स्टिल वाटर में सिक्स किलोमीटर पर आवर, कुछ टाइम जाने के बाद उसने ये फील किया कि उसकी डबल है डाउन स्ट्रीम के टाइम का, उसने डबल टाइम लगाया है अप स्ट्रीम में, तो स्पीड ऑफ करंट क्या होगी। स्टिल वाटर की ये है, करंट की सपोज कर लिया, एक्स डिस्टेंस सपोज कर लिया डी, तो ये लग गया टाइम आपका D upon six plus x down stream में, ये टाइम लग गया अप स्ट्रीम में। कहा था कि ये वाला इसके डबल के इक्वल, तो टू से मल्टीप्लाई इक्वल करेंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी two kilometre per hour. Question number thirteen में आपको एवरेज स्पीड निकालनी है, सेम वही फार्मूला आपके पास है जो पहले था। Now question number fourteen बिल्कुल उसी की तरह है, speed of still water x मान लिया, स्ट्रीमर की गिवन है थ्री, ये, ये ट्वेंटी सिक्स किलोमीटर की कवर किया है बेटा उसने डाउन स्ट्रीम में, फोर्टीन किलोमीटर के अप स्ट्रीम में, दोनों का टाइम सेम था, तो एक्स की वैल्यू निकालनी थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोला है कि उसने स्पीड ट्वेंटी टू है अपस्ट्रीम में, थर्टी फोर है अप डाउन डाउन स्ट्रीम में, तो स्टिल वाटर क्या होगी, तो अपस्ट्रीम हो जाएगा बेटा x plus y equal to twenty two, x minus y equal to thirty four, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी twenty eight kilometre per hour. Sixteen question statement वाला है बेटा, एक ही ऑप्शन काफ़ी है।
Question number seventeen very easy question है कि स्टिल वाटर की स्पीड हमने एक्सपोज कर ली, रिवर की स्पीड वाई होगी, बोट ने ट्वेल्व आवर लिए हैं, forty eight kilometre down upstream में एट आवर लिए हैं same distance in down stream. तो बेटा forty eight upon x minus y equal to twelve down stream हो गया, ये हो गया अपस्ट्रीम, दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे, एक्स की value five kilometre per hour, y की किलो वाई की फाइव किलोमीटर, रिवर की वन किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। ना क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कहा है, राजीव बोट चलाता है, एट्टी किलोमीटर डिस्टेंस हो गया एट्टी किलोमीटर, टाइम लगाता है one hour twenty minute upstream के अंदर, स्पीड गिवन है उसकी आपको forty hour per hour stream still water की। स्टीमर की सपोज कर ली x, distance upon speed of down stream equal to one hour forty minute, ये हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ गई। डाउन स्ट्रीम में निकालेंगे तो distance upon forty five minus fifteen, क्योंकि एक्स माइनस वाई यूज़ होता है। ये क्वेश्चन तो पहले भी किया था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि अपस्ट्रीम में स्पीड एटीन किलोमीटर है, डाउन स्ट्रीम में स्पीड टेन किलोमीटर है, तो एक्स वाई की वैल्यू क्या होगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ये कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है कि बेटा ट्वेंटी किलोमीटर उसने कवर किया है अपस्ट्रीम में वन आवर में, ट्वेंटी किलोमीटर कवर किया है डाउन स्ट्रीम में टू आवर में, तो अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की स्पीड निकालनी है। Very easy question. Now question number twenty one, twenty one, twenty two, twenty three है बेटा, किलोमीटर पर आवर है, मीटर पर सेकंड में करेंगे तो फाइव बाई एटीन से करेंगे, मीटर पर मिनट में करेंगे तो एटीन बाई फाइव से। Twenty three, twenty four very easy हैं। Now question number twenty four, twenty four में बोला है बेटा एक ट्रेन की स्पीड ये है, दूसरी ट्रेन की स्पीड टेन मीटर पर सेकंड है, दोनों को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करके उनका हम रेशो निकालेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पहले की तरह है जिसमें हमने डबल वाला डिस्टेंस किया था, डबल वाला किया था हमने डी माना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरह है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, बिल्कुल सेम स्टेप पे होगा, आप खुद करेंगे, मैं सिंप्लीफाई नहीं करवा रही। और ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन अभी अभी हमने किया था कि ये, चलो मैं बता देती हूँ, वैसे भी इजी क्वेश्चन है, इस वाले question, question number twenty three, twenty की तरह। ट्वेंटी किलोमीटर अपस्ट्रीम में करता है टू आवर में, ट्वेंटी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में करता है फाइव आवर में, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। ट्वेंटी सेवन कह रहा है कि स्टिल वाटर की स्पीड ये है, वाटर की स्पीड ये है, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड है दोनों का सम, और डिस्टेंस निकालना है, टाइम गिवन है ट्वेल्व मिनट, तो twelve upon sixty into speed करेंगे तो आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में बोला है कि उसने थ्री फोर्थ बोला है बेटा, थ्री फोर्थ किलोमीटर यानी कि सेवन बाई फिफ्थ, ये रहा देखो थ्री फोर्थ क्वार्टर है, three by four of one kilometre करेंगे तो seven point seven five metre, steamer की स्पीड सपोज कर ली, ये मिनट था टाइम में कन्वर्ट कर लेंगे तो स्पीड आ जाएगी four kilometre per hour. Question number twenty nine में बोला है कि एक मैन की करंट में यानी कि अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम में स्पीड है ट्वेल्व किलोमीटर, करंट की रेट है ये, तो पहले तो हम निकालेंगे speed on still water. Still water x plus one point five equal to twelve है, तो एक्स के वैल्यू टेन पॉइंट फाइव, करंट की निकालनी है अगेंस्ट नेक्स्ट ट्रेन यानी कि डाउन स्ट्रीम, सो इसमें से इसको माइनस कर देंगे।
और ये क्वेश्चन तो फिर से वही आ गया कि डाउन अपस्ट्रीम में टाइम लगाता है इलेवन किलोमीटर कवर करने में वन आवर, डाउन स्ट्रीम में लगाता है फाइव किलोमीटर को वन आवर में। तो सिंप्लीफाई करेंगे एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएगी। So this is chapter number eleven, easy go. In next video we discuss step up. Till then thank you, have a nice day.